हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे map pointing made fun class twelfth human geography पे। सबसे पहले मेरा introduction, my name is jugal Singh. मेरा ईमेल आईडी है jugal Singh sir at the rate Gmail dot com, जिसमें आप अपनी ईमेल भेज के अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। मेरा WhatsApp नंबर है जो बहुत ईजी कॉन्टैक्ट है आप लोगों के लिए, double nine six nine one seven two four eight six. और मेरा YouTube चैनल है jugal singh kv, जिस पे आप आ, मेरे वीडियोस को देख सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, share कर सकते हैं। आ, सबसे पहले हम बात करें दिस ईयर जो सिलेबस रिडक्शन हुआ है 2020-21 में, उसमें ह्यूमन GEOGRAPHY क्लास ट्वेल्थ में तीन चैप्टर्स डिलीट किए गए हैं, जिसमें chapter number six secondary activities, chapter number eight transport and communication and chapter number nine international trade. ये तीनों ही चैप्टर आपके एग्जाम में क्वेश्चंस में नहीं पूछे जाएँगे। तो ये तीन चैप्टर डिलीट होने के बाद इस बुक में हमारे पास सेवन चैप्टर्स रह जाते हैं। क्योंकि मैप पॉइंटिंग एक इम्पॉर्टेंट मटेरियल है हमारे टेस्ट के लिए, एग्ज़ाम्स के लिए, तो वहाँ के जो फाइव मार्क्स हैं वो बहुत इजी हो जाते हैं। काफ़ी सारे चैप्टर्स हमारे हट चुके हैं, तो हम उन पर थोड़ा सा नज़र इस वीडियो में डाल देते हैं। सबसे पहले तो हम देखिए सीबीएसई ने जो हमें एनसीईआरटी सीबीएसई ने जो हमें मैप रिडक्ट रिड्यूस्ड मैप की जो लिस्ट भेजी है, उसमें यूनिट वन में उन्होंने हमें कुछ भी मैप लिस्ट नहीं दी है, तो हमें उसमें से कुछ नहीं करना है as in map directly. Unit two chapter two to four में uh, हमसे जो पूछा गया है उसमें largest country in terms of area in each continent. तो ये एक सिंपल सा फ्री बाउंटी होता है, छोटा सा आपको पाँच छः कॉन्टिनेंट मेजरली हैं। अंटार्कटिका से बहुत ज़्यादा नहीं पूछा जाता, ऑस्ट्रेलिया से लार्जेस्ट कंट्री का नहीं पूछा जाना चाहिए क्वेश्चन जनरल में। तो हमारे पास बहुत छोटी सी लिस्ट बचती है और एक आसान सा मार्क होता है। यूनिट थ्री जो chapter number five to seven हमारे पास होता है, यहाँ के जो क्वेश्चन आते हैं areas of subsistence gathering, nomadic herding, commercial livestock, extensive commercial grain farming, mix farming, ये जो पांचों ही तरह की क्रॉप्स हैं जिनके बारे में हमसे टाइप्स ऑफ एग्रीकल्चर हमसे पूछा जाता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा कह लीजिए कि स्कोर करना थोड़ा सा मुश्किल होगा। अदरवाइज़ यूनिट फाइव में जहाँ मेगा सिटीज़, क्योंकि हमारे कोर्स में बाकी चीज़ें डिलीट हो गई, मेगा सिटीज़ में हमें इस साल जो ऑप्शन मिला है वो Tokyo, Delhi, Shanghai, Mumbai, Sao Paulo, एक छोटा सा ग्रुप मिला है। हालांकि <coughs> ये एक सिर्फ एक आइडिया भरी है, मगर हम इसको थोड़ा सा अच्छे से कवर कर लेते हैं। आपसे ऐसे बी पूछा गया, बी डेयरी क्षेत्र। देखिए ये आपको नॉर्थ अमेरिका में नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट का ये जो डेयरी क्षेत्र है दिख रहा है आपको। तो नॉर्थ ईस्टर्न नॉर्थ अमेरिका या यूएसए या नॉर्थ अमेरिका आप जब लिखेंगे तो यहाँ का भी एक नंबर आपको मिल जाएगा। C part, T part, E part, ये यहाँ पे लोकेशन लगी, ध्यान रखिएगा कहीं कहीं लोकेशन इस तरह से लग जाती है। बच्चा यहाँ पे कंफ्यूज होकर लोकेशन सोचता है, जबकि देखिए ये डॉट्स जो लगे हुए हैं, ये डॉट उसकी सही लोकेशन है। थोड़ा सा आपको ये जानकारी, जैसे यहाँ डॉट नहीं क्योंकि कंट्री है, यहाँ रीजन है, यहाँ डॉट्स नहीं होंगे, अदरवाइज आपको ये लोकेशंस को समझना होगा थोड़ा ध्यान से कि ये डॉट्स लगे, दिस इज़ द लोकेशन. तो ये चीज़ें आपको ईजी पाँच नंबर दे जाएंगी, पाँच इधर ह्यूमन वाली बुक में और पाँच उधर इंडियन वाली बुक में मिल जाएंगे। तो दस नंबर आपको विद इन फाइव टेन मिनट्स मिल जाएंगे। उसके बाद आप अपनी आगे की जो है एम सी क्यूज़ और बाकी में नंबर स्कोर करेंगे और होप अगर आप ये वीडियो सारे देखते हैं तो अच्छा स्कोर कर लेंगे। देखिए ये सारी लिस्ट है मेगा सिटीज़ की, एक लिस्ट हमारी बुक में है, कुछ बुक्स में रिवाइज्ड भी आ गई हैं। इसमें हमें पांच चीज़ों के लिए बोला गया, पांच जगहों के लिए। एक टोक्यो बोला गया जो जापान में है, एक शंघाई के बारे में बोला गया जो चाइना में है, फिर दिल्ली और मुंबई दोनों जो इंडिया में है, आप बड़ी आसानी से उनको लगा लेंगे, और एक साओ पाउलो, साओ पाउलो जो है वो ब्राज़ील में है। ये पांच लोकेशंस के लिए हमें बोला गया। मैं आपको दिखाऊं, ये वर्ल्ड की मेगा सिटीज़ को मैंने लोकेट किया था एक बार लेके पेंट ब्रश एंड बाकी टूल्स को यूज़ करके। टोक्यो आपको यहाँ जापान में मिलेगा। ध्यान रखिएगा बच्चे जापान, कोरिया यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं, तो एक बार उस चीज़ को मैप में देख लें। जापान, अगर आप पैसिफिक ओशन बात करेंगे, जो आइलैंड आएगा यहाँ ऊपर की तरफ वो जापान है, उसके अंदर आपको टोक्यो को मार्क करना है ऊपर की तरफ, और यहाँ पे अंदर की तरफ जापान से अंदर जाते हैं तो नॉर्थ एंड साउथ कोरिया आता है। इनके जस्ट पीछे की तरफ आएंगे तो आपको शेंजेन, बीजिंग मिल जाएंगी, और जापान से नीचे की तरफ अगर आएंगे तो शंघाई। तो इस बार हमारे एग्ज़ाम के लिए टोक्यो, फिर यहाँ पे शंघाई चाइना में कोस्टल है, फिर आपको दिल्ली इंडिया के इंटीरियर और अपर नॉर्दर्न पार्ट्स में दिल्ली, इंडिया के वेस्टर्न पार्ट्स में मुंबई, और ब्राज़ील में यहाँ रियो डी जेनेरो से नीचे यहाँ पे थोड़ा सा अंदर साओ पाउलो आपको मिलेगा। ये पांच आपको मेगा सिटीज़ के नाम याद रखने। थोड़ा सा ध्यान से इसको देख लेंगे तो एक नंबर आपका यहाँ फ्री बाउंटी हो जाएगा। चलते हैं वर्ल्ड की आ, हर कॉन्टिनेंट में लार्जेस्ट सिटी में। कुछ कॉन्टिनेंट्स ऐसे हैं इनहेबिटेड नहीं है, जैसे अंटार्कटिका की हम बात करें, तो जहाँ पे मेजर हमारे कंसर्न आएंगे वो आएंगे नॉर्थ अमेरिका। नॉर्थ अमेरिका में अगर आ, लगा हुआ आए तो कनाडा लगा हुआ आएगा, ये कनाडा लार्जेस्ट सिटी है, ये लगा हुआ लोकेशन आएगा, आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा, लोकेशन खुद लगी हुई आएगी। तो अगर ऐसा शेड होके ये ऊपर का कंट्री आता है तो आप कनाडा लिख लेंगे। साउथ अमेरिका, ये जो साउथ अमेरिका नॉर्थ अमेरिका से नीचे ये जो कॉन्टिनेंट है अगर इसमें लगा हुआ आएगा तो सबसे बड़ा कंट्री आपको दिख रहा है ये, इसका नाम है ब्राज़ील, ये लगा हुआ आएगा। ये दोनों बड़े ही आसानी तौर से कनाडा एंड ब्राज़ील आप लगा लेंगे। उसके बाद <coughs> यूरोप में अगर हम बात करें तो रशिया एक बहुत बड़ा कंट्री, वर्ल्ड का सबसे बड़ा कंट्री है, मगर रशिया क्योंकि यूरोप और एशिया दोनों में आता है तो थोड़ा सा कंट्रोवर्सी वहाँ लोगों में आ जाती है। अफ्रीका के अंदर अल्जीरिया, इसके पूछे जाने के सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो अल्जीरिया जो आता है, अल्जीरिया यहाँ पे अगर आप जाएँगे तो ये अल्जीरिया है। पहले यहाँ पे सूडान का एक क्वेश्चन आता था, अभी क्योंकि सूडान ब्रेक हो गया नॉर्थ एंड साउथ सूडान में, तो अल्जीरिया आपको लगा हुआ अगर आ जाए तो आप अल्जीरिया लिख लेंगे सीधे से। एशिया में वही रशिया और चाइना मैंने आपको बताया ड्यू टू डिस्प्यूट कि रशिया कहाँ पे है, तो अगर चाइना लगा हुआ आ जाए तो चाइना लगा लीजिएगा, वरना रशिया लगा हुआ आएगा अगर एशिया में तो रशिया है ही है। तो ये थोड़ा सा होता है एक्चुअली रशिया को क्योंकि यूरोप में काउंट किया जाता है, इसलिए इस तरह से क्वेश्चन पूछने में थोड़ा सा कम चांसेस बनते हैं। ओशियाना में ऑस्ट्रेलिया, ये ओशियाना का जो कंट्रीज़ हैं कॉन्टिनेंट्स में, यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया अगर लगा हुआ आ गया लार्जेस्ट कंट्री में तो वो आपके लिए एक ईजी ऑप्शन हो जाएगा। तो आपको खास तौर पे अल्जीरिया का ध्यान रखना है, कनाडा और ब्राज़ील का आपको ध्यान रखना है। सबसिस्टेंस गैदरिंग के अंदर हम नेक्स्ट यूनिट में चलते हैं। यहाँ से जो क्वेश्चन आते हैं थोड़े से टिपिकल होते हैं, क्योंकि ये जो लोकेशन अभी यहाँ लगी हुई है इसका नाम थोड़ा सा डिफरेंट फॉर्म में, जैसे हम नॉर्दर्न यूरेशिया लिख रहे हैं, कहीं पे हमें टुंड्रा रीजन ऑफ यूरेशिया लिखना पड़ता है, डिपेंडिंग हम किस टाइप की एग्रीकल्चर कर रहे हैं, तो थोड़ा सा हल्का फुल्का डिफरेंसेस में भी नाम चेंज हो जाता है। जैसे सबसिस्टेंस गैदरिंग, अगर हम आपको जीवन निर्वाह खाना जमा जो करना है उसमें जीवन निर्वाह के लिए सिर्फ पेट भरने के लिए हम खाना जमा कर रहे हैं, सबसिस्टेंस है और गैदरिंग हो रही है, यहाँ पे कुछ उगाया नहीं जा रहा है। इसको समझेंगे, गैदरिंग का मतलब होता है खाना जमा करना, खेती नहीं हो रही है। इसमें नॉर्दर्न कनाडा, ये देखिए सभी इलाके जो हैं ये बहुत एक्सट्रीम, या तो बहुत ठंडे या इक्वेटर के पास के बहुत गर्म इलाके हैं। तो कनाडा के अगर ऊपर का पार्ट है तो इसको हम नॉर्दर्न कनाडा बोलेंगे, यूरोप और एशिया के ऊपर का पार्ट है इसको नॉर्दर्न यूरेशिया बोलेंगे। चिली, यहाँ पे लोकेशन लगी हुई नहीं है, चिली जो है southern Chile, Chile South America में यहाँ नहीं, जो पूरा जो जोन है चिली का जोन है, यहाँ पे साउदर्न चिली लगा हुआ नहीं है, आप समझ लें थोड़ा सा यहाँ पे इस लोकेशन में। द अमेजन बेसिन, वर्ल्ड के सबसे बड़े जंगल अमेजन है, यहाँ पे अमेजन बेसिन लगा हुआ ही है। ट्रॉपिकल अफ्रीका, इक्वेटर के दोनों तरफ ट्रॉपिक्स होते हैं, यह ट्रॉपिकल अफ्रीका का जोन लगा हुआ है। सबसिस्टेंस गैदरिंग में अगर यहाँ लगा हुआ आएगा, आप जानते हैं अफ्रीका है, ट्रॉपिक्स के आजू बाजू का एरिया है, तो आप इसको ट्रॉपिकल अफ्रीका लिख पाएंगे। नॉर्दर्न फ्रिंज ऑफ ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पे भी काफ़ी सारी ट्राइबल्स हैं जो खाना जमा करते हैं, तो ये tropical Africa, northern fringe of Africa आ गया ट्रॉपिक्स के पास। और the interior parts of South East Asia, देखिए साउथ, ये एशिया का साउथ और ये ईस्ट, ये साउथ ईस्ट एशिया का ये जोन हो गया। नेक्स्ट हम चलते हैं नोमैडिक हर्डिंग पे। नोमैडिक हर्डिंग यानी जानवरों को अपने साथ नोमैडिक वे में एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, उनके चारे का इंतज़ाम करना। इसमें ख़ास तौर पे क्योंकि हर्डिंग हो रही है, जानवर साथ चल रहे हैं और नोमैडिक वे में एक जगह पे रुके हुए नहीं हैं हम, है ना, इसका मतलब ये बहुत सिस्टमेटिक नहीं है और बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकल नहीं है, बहुत बेनिफिशियल नहीं है, इसलिए नोमैडिक है। ठीक है, यहाँ पे देखिएगा मेजर जो एरिया है वो अफ्रीका अरेबिया, मंगोलिया की तरफ़ चाइना में जा रहा है। इसको बोलते हैं the Atlantic shores of North Africa eastwards. Eastwards आएँगे तो across the peninsula, Arabian peninsula into the Mongolia and central China. ये सबसे इंपॉर्टेंट जोन है यहाँ का। Second region extends over tundra region of Eurasia. ये हमने पिछली स्लाइड में भी देखा तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि नोमैडिक हर्डिंग में था, सबसिस्टेंस में था। देखिए वो थोड़ा सा बैकवर्ड एरिया है, कम खेती बाड़ी हो पाती है, तो वहाँ या तो नोमैडिक हर्डिंग हो रही होगी या सबसिस्टेंस गैदरिंग हो रही होगी, तो उस तरह से ही लोग अपना जीवन वहाँ पे चला रहे हैं। Third is the southern hemisphere, there are small areas in south west Africa. ये देखिए साउथ वेस्ट अफ्रीका, अफ्रीका का साउथ और वेस्ट पार्ट, ये south west Africa, Kalahari desert के आसपास का जोन, या फिर द आइलैंड ऑफ मेडागास्कर। ये देखिए मेडागास्कर का ये आइलैंड है, ये नोमैडिक हर्डिंग यहाँ पे जा रही है। कमर्शियल लाइव स्टॉक रियरिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होता है, बड़े क्वेश्चन पाँच नंबर के भी यहाँ आते हैं। वाणिज्यिक पशुपालन है यहाँ पे, यानी अच्छी इनकम जनरेट होती है, बड़े बड़े फार्म्स हैं, बहुत अच्छी खेती होती है। यहाँ पे जो जोन आ रही है उसमें देखिएगा वर्ल्ड में एक बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से यहाँ काम किया जाता है। देखिए New Zealand and Australia, even New Zealand में तो दूध की पाइपलाइन की भी जिक्र हमें कई बार सुनने को मिलता है, और ऑस्ट्रेलिया में भी ग्रीनरीज बहुत है। तो इस तरह से कमर्शियल लाइव स्टॉक न्यूजीलैंड में और ऑस्ट्रेलिया में होता है। Argentina and Uruguay in South America, ये देखिए अर्जेंटीना एंड उरुग्वे, ये ब्राज़ील आ गया, नीचे अर्जेंटीना और उरुग्वे के पार्ट्स थोड़े से ऊपर की तरफ। Western United States of America, ये देखिए वेस्टर्न यूनाइटेड स्टेट्स, यहाँ भी पशुपालन को बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से बड़े बड़े बाड़ों में रखा जाता है। अर्जेंटीना और ब्राज़ील के इन बाड़ों को रेंचेस बोला जाता है। साउथ वेस्ट अफ्रीका, ये देखिएगा अफ्रीका का यही साउथ वेस्टर्न कॉर्नर जो हमने पहले पढ़ा, वहाँ पे जब थोड़ा सिस्टमेटिक काम हो गया, पहले हमने नोमैडिक हर्डिंग पढ़ी, जब सिस्टमेटिक हो गया तो इसको कमर्शियल लाइव स्टॉक रियरिंग भी यहाँ पे होती है। एंड सेंट्रल एशिया, एशिया का ये सेंट्रल एशिया, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान वाला जो पूरा जोन है, यहाँ के जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं, यहाँ पे कमर्शियल लाइव स्टॉक भी रियरिंग भी की जाती है। एक्सटेंसिव कमर्शियल ग्रेन फार्मिंग, बड़े बड़े फार्म्स में कमर्शियल वे में अच्छी मशीन्स यूज़ करके बड़े बड़े फार्म्स में बड़ी बड़ी मशीनों के द्वारा फर्टिलाइज़र्स और सब डाल के मैकेनाइज तरीक़ों से खेती करना एक्सटेंसिव कमर्शियल ग्रेन फार्मिंग में इंक्लूड होगा। इसमें वर्ल्ड के जितने ग्रासलैंड्स हैं उन्हीं के नाम आएँगे। यूरोपियन यूरेशियन स्टेपीज़, ये देखिए यूरोप के जो स्टेपीज़ हैं, स्टेपी ग्रासलैंड्स हैं फेमस, वो आ जाएँगे। Canadian and American prairies या कनाडा और अमेरिका के प्रेरीज, ये हमने कमर्शियल लाइव स्टॉक उठाया। द पेम्पास ऑफ अर्जेंटीना, ये देखिए पेम्पास ऑफ अर्जेंटीना, ये जो जोन है यहाँ। The veld of South Africa, South Africa के ये नीचे छोटा सा जो पार्ट है ये वेल्ड्स ग्रासलैंड्स हैं। And the Australian downs, Australia में ये जो ग्रासलैंड्स हैं ये जो हैं इनको डाउन्स बोला जाता है, और अगर न्यूजीलैंड में इन्हीं को बोला जाए तो कैंटरबरी प्लेन्स बोला जाएगा।
आ, कुछ एरियाज़ ऑफ मिक्स्ड फार्मिंग, ये भी हमारी जो एग्रीकल्चर वाला लेसन है उसकी स्लाइड का फाइनल स्लाइड जो हमारे इस बार एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, देखते हैं ज़रा। मिक्स्ड फार्मिंग है। मिक्स्ड फार्मिंग में यहाँ जो जोन है एक नॉर्थ वेस्टर्न यूरोप, जहाँ एनिमल एंड एग्रीकल्चर दोनों साथ आती है, इसको हम नॉर्थ वेस्टर्न यूरोप, यहाँ पे यूरोप का नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट बोल देंगे। ईस्टर्न नॉर्थ अमेरिका, ये देखिए ईस्टर्न नॉर्थ अमेरिका, ये भी मिक्स्ड फार्मिंग जहाँ पे एनिमल एंड एग्रीकल्चर दोनों साथ हो जाए। देन पार्ट्स ऑफ यूरेशिया, देखिए यूरोप और एशिया के पार्ट्स ऑफ यूरेशिया वाले ये जोन है ये। And the temperate latitudes of southern continent, southern continents के जितने भी टेम्परेट लैटिट्यूड्स, जहाँ बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं पड़ती, बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ती, वो जोन, चाहे वो अर्जेंटीना के हों, चाहे वो ब्राज़ील के कुछ पार्ट्स हों और उरुग्वे के हों या साउथ अफ्रीका के हों, ये सब temperate latitudes of southern continents हैं। हम नेक्स्ट वीडियो में हमारी जो इंडिया वाली बुक है उसकी जो रिवाइज लिस्ट इस साल आई है उस पर कुछ बात कर लेंगे। तो जैसे हमने अभी जो पढ़ लिया वीडियो में, पाँच नंबर का काम हमने कर लिया, इसको जब मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा तो पाँच नंबर का आपका और काम हो जाएगा और दस नंबर जो है फिर आप सीधा का सीधा जैसे भी अपने आप लोग अपने प्री बोर्ड्स दे रहे होंगे या आप सैम्पल पेपर जब देंगे तो ये मैपिंग आप सीधा दस में से दस स्कोर कर रहे होंगे। और उसके अलावा फिर हम एम सी क्यूज़ और बाकी चीज़ों के लिए भी आपको गाइड करेंगे। तो पाँच नंबर का नेक्स्ट वीडियो जो है वो नेक्स्ट टाइम मैं आपके लिए लेके आऊँगा। Thank you. ये मेरा यूट्यूब चैनल है, आप इसमें आप पुराने जो वीडियोस डालें वो और आगे के वीडियोस को भी देख सकते हैं। सब्सक्राइब आप करिएगा, शेयर करिएगा इसको।